नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पौरानिक लोग पर शिवलिन पर ये चीजे जरूर चड़ाएं, जीवन में होगा मंगल ही मंगल और आपको सभी दुख और कश्टों से मिल जाएगी मुक्ती श्री शिवाए नमस्तुभ्यम दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर दोस्तों सनातन धर्म में सोमबार के दिन भोले नाथ की विशेश पूजा अर्चना और व्रत आदी किया जाता है कहा जाता है कि भोलेनाथ बहुत भोले हैं और भक्तों के पूजा पाठ और आराधना से शीघर ही प्रसंद हो जाते हैं दोस्तो वैसे तो भगवान शिव पूरे श्रग्धाभाव से मात्र एक लोटा जल चढ़ाने पर ही प्रसंद हो जाते हैं लेकिन शिवलिंग पर अलग-अलग वस्तुएं चढ़ाने से व्यक्ति को भिन्नभिन प्रकार का फल प्राक्थ होता है कुछ वस्तुओं को अर्पित करने से आरोग्य प्राक्थ होता है तो वही कुछ को अर्पित करने से समरिध्धी का आशिरवाद मिलता है लेकिन दोस्तों शिव जी की पूजा के भी अपने कुछ नियम होते हैं जिस प्रकार से शिवलिंग पर आप बेलपत्र और धतूरा समेथ कुछ चीजें चड़ाना बहुत ही शुभ माना जाता है वहीं कुछ चीजें ऐसी भी हैं जिनका इस्तमाल शिव पूजा में करना अशुभ माना जाता है और यदि आप इन चीजों का उप्योग शिवजी की पूजा में करते हैं तो शिवजी आपसे क्रोधित हो सकते हैं तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि किन शिवलिन पर कौन सी चीजों को चड़ाने से क्या लाब मिलता है और वो कौन सी चीजे हैं जिन्हें शिवलिन पर भूल से भी नहीं चड़ाना चाहिए लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि भगवान भोलेनात का आशिरवाद आप पर सदा बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखें तो पहली चीज है अक्षक दोस्तो शिवलिंग पर अक्षक चढ़ाना बहुत शुब माना जाता है शिवलिंग पर चावल या अक्षक चढ़ाने से व्यक्ति के जीवन से धन से जुड़ी समस्याएं दूर होती हैं और आर्थिक स्थिती सुधारने लगती हैं साथ ही साथ तंगी, कर्ज, आदी परिशानियों से भी धीरे-धीरे आपको छुटकारा मिलने लगता है पर दोस्तो इस बात का आपको विशेश ध्यान रहे कि चावल के दाने साबुत हो, खंडित ना हो, मतलब की तूटे-फूटे हुए ना हो आप केवल वही अक्षक चढ़ाएं जो पूरे हो अगली चीज शिवलिन पर चढ़ाएं गेहु दोस्तो शिव जी को एक मुठी गेहु चढ़ाने से व्यक्ती को जीवन में सफलता की प्राप्ती होती है शिवलिन पर गेहु चढ़ाने से सभी प्रकार के सांसरिक सुंखों की प्राप्ती होती है और घर में मा अनपूर्णा का वास हमेशा बना रहता है इसके अलावा व्यक्ती को संतान सुख की प्राप्ती होती है साथ ही साथ शिवलिंग पर गेहु चढ़ाने से विवाह की बाधा भी दूर होती है अच्छे वैबाहिक जीवन के लिए दमपत्ती को शिवलिंग पर गेहु जरूर चढ़ाना चाहिए ऐसा करने से उनके घर परिवार में सुक शान्ती हमेशा बनी रहती है अगली चीज शिवलिंग पर चढ़ाएं सफेद तिल दोस्तो शिवलिंग पर सफेद तिल चढ़ाना बहुत ही लाबकारी माना जाता है सफेद तिल चढ़ाने से व्यक्ती के जीवन से पित्री दोश दूर होता है और साथ ही पित्रों का आशिरवार भी मिलता है तिल चढ़ाने से राहु का दुश्प्रभाव भी घर से खत्म होने लगता है और व्यक्ति द्वारा उनके जीवन में अंजाने में किये गए पाप भी नश्ट हो जाते हैं अगली चीज शिवलिंग पर चढ़ाएं इत्र दोस्तो शिवलिंग पर इत्र अर्पित करने से गुप्ध धन और संपदा की प्राप्ती होती है वहीं शिवलिंग पर सुगंधित तेल चढ़ाने से व्यक्ति को धन्धान्य और भौतिक सुख प्राप्त होते हैं अगर आप भी धन धाने की प्राप्ती करना चाहते हैं तो शिवलिन पर इत्र और सुगंधित तेल जरूर चढ़ाए पर दोस्तो इस बात का ध्यान रखें कि इत्र की जगह पर फ्यूम आदिना चढ़ाए बलकि पूजा का सामान जिस जगह मिलता हो वहां से इत्र खरीदे ये आपको 10 या 20 रुपए में मिल जाएगा अगली चीज शिवलिन पर चढ़ाएं बिल्वपत्र दोस्तो बेलपत्र भगवान भोलेनात के तीन नेत्रों का प्रतीक माना जाता है अतह तीन पत्तियों वाला बिल्वपत्र शिवजी को अत्यंत प्रिय है भगवान भोलेनात के पूजन में अभिशेक आदी में बिल्वपत्र का प्रतम स्थान है रिशियों ने कहा है कि बिल्वपत्र भोले भंडारी को चढ़ाना एवं एक करोड कन्याओं के कन्यादान का फल एक समान है पर दोस्तों बेलपत्र चढ़ाते समय इस बात का खास ख्याल रखे की बेलपत्र साबुत हो मतलब कही से कटा फटा ना हो अगली चीज भगवान धोले नाथ को चढ़ाए धतूरा भगवान शिव को धतूरा भी अत्यंत प्रिय है इसके पीछे पुरानों में जहां धार्मिक कारण बताया गया है वहीं इसका वैग्यानिक आधार भी है भगवान शिव को कैलाश परवत पर रहते हैं यह अत्यंत थंडा क्षेत्र है जहां ऐसे आहार और औश्धी की जरूरत होती है जो शरीर को उश्मा प्रदान करे वैग्यानिक दृष्टी से धतूरा सीमित मात्रा में लिया जाए तो औश्धी का काम करता है और शरीर को अंदर से कर्म रखता है इसलिए आप भी नियमित रूप से भोले नाथ को धतूरा जरूर चड़ाए अगली चीज भांग दोस्तो शिव हमेशा ध्यानमगन रहते हैं धांग ध्यान केंडरित करने में मददगार होती है इससे वे हमेशा परमानंद में रहते हैं समुद्र मन्थन में निकले विश्का सेवन महादेव ने संसार की सुरक्षा के लिए अपने गले में उतार लिया भगवान को औश्धी स्वरूप भांग दी गई लेकिन प्रभु ने हर कड़वाहट और नकारात्मक्ता को आत्मसाद किया इसलिए भांग भी उन्हें प्रिया है भगवान शिव को इस बात के लिए भी जाना जाता है कि इस संसार में व्याप्थ हर बुराई और हर नकारात्मक चीज़ को अपने भीतर ग्रहन कर लेते हैं और अपने भक्तों के जीवन की सदारक्षा करते हैं अगली चीज शिवलिन पर चढ़ाए रुदराक्ष भगवान शिव ने रुदराक्ष उत्पत्ती की कथा पार्वती जी से कही है एक समय भगवान शिव जी ने एक हजार बर्ष तक समाधी लगाई समाधी पूर्ण होने पर जब उनका मन बाहरी जगत में आया तब जगत के कल्यान की कामनावाले महादेव ने अपनी आख बंद की तभी उनके नेत्र से जल के बिंदु पृत्वी पर गिरे उनही से रुदराक्ष के वरिक्ष उत्पन हुए और वे शिव की इच्छा से भक्तों के हित के लिए समगर देश में फैल गए उन वरिक्षों पर जो फल लगे वे ही रुदराक्ष है दोस्तों शिवलिंग पर अत्यन्थी पवित्रक और चमतकारी रुदराक्ष को चड़ाने से साधक के जीवन से जुड़ी सभी बाधाई दूर होती है और उसे प्रसाद स्वरूप धारन करने पर हर समय उसके साथ महादेव का आशिरवात बना रहता है अगली चीज है कपूर दोस्तों कपूर भगवान शिव को अत्यन्थी पसंद है और इसलिए शिवजी का प्रिय मंत्र है करपूर गौरं, करुनावतारं यानि जो करपूर के समान उजजवल और सुगंधित है करपूर की सुगंध वाताबर्ण को शुद्ध और पवित्र बनाती है भगवान भोलेनात को इस नहक से प्यार है अता करपूर शिव पूजन में अनिवार्य है अगली चीज है चंदन चंदन का संबंध शितलता से है भगवान शिव मस्तक पर चंदन का त्रिपुन्द लगाते है चंदन का प्रयोग अक्सर हवन में किया जाता है और इसकी खुश्बू से वातावर्ण और खिल जाता है यदि शिव जी को चंदन चढ़ाया जाए तो इससे व्यक्ति का समाज में मान सम्मान यश आदी बढ़ता है अगली चीज है भांग दोस्ट शिव जी हमेशा ध्यानमक्न रहते हैं और आशधी के रूप में भांग ध्यान केंडरित करने में मदगार होती है इससे वे हमेशा परमानंद में रहते हैं समुद्र मन्थन में निकले विश को महादेव ने संसार की सुरक्षा के लिए अपने गले में उतार लिया इसके बाद भगवान को आशधी स्वरूप भांग दी गई लेकिन प्रभू ने हर कड़वाहट और नकारात्मक्ता को आत्मसाथ किया इसलिए भांग भी उन्हें प्रिया है भगवान शिव को इस बात के लिए भी जाना जाता है कि इस संसार में व्याक्त हर बुराई और हर नकारात्मक चीज़ को अपने भीतर ग्रहन कर लेते हैं और अपने भक्तों की विश से रक्षा करते हैं अगली चीज़ है शहद शहद का अर्थ होता है मीठा ऐसा माना जाता है कि भोले बाबा कभी भी किसी से किसी प्रकार का द्वेश नहीं रखते हैं बाबा भोले नात इतने भोले है कि वो अपने भक्तों के साथ कभी भी कुछ गलक नहीं होने देते और बिना कुछ सोचे ही उनकी हर इच्छा को पूरा करते हैं दोस्तो सुम्वार के दिन शिव जी को शहद लगाने से व्यक्ति की बाणी में मधुर्ता आती है और दिल में परोगकार की भावना जगती है जिससे व्यक्ति एक सजजन मानस बनता है अगली चीज है आकड़े का फूल दोस्तो अकसर शिव पूजन में सफेद आपके फूल का उप्योग किया जाता है इस फूल को विभिन्न स्थानों में अलग-अलग नाम से जाना जाता है जैसे अर्क, आंकड़ा, मदार और अकौअ इस फूल को शिव जी में चढ़ाने से मोक्ष की प्राप्ति होती है अगली चीज है शमी पत्र शिवलिंग पर शमी के पत्ते चढ़ाने से सभी मनोकामनाएं पूरी होती है इसके पुन्य प्रताप से जीवन में चढ़ रही परिशानी कम होती है और कामकारोबार में भी मुनाफा होता है शमी पत्र भक्तों की सभी आकांगशाओं को पूरा करता है अगली चीज है गन्ने का रस दोस्तो वह व्यक्ति जो कर्ज में डूबा हुआ हो उसे शिवलिंग पर गन्ने का रस चढ़ाना चाहिए शिवलिंग पर रस चढ़ाते समय ओम नमह शिवाय मंत्र का जाक भी करते रहना चाहिए ऐसा करने से भगवान शिव उस भक्त की आर्थिक परिशानियों को दूर करते हैं खास कर सुमबार के दिन शिवलिंग का गन्ने के रस से अभिशेक करना बहुत उत्तम माना जाता है इससे भोलेनात शीघर प्रसंद होते हैं और सभी मनोकामनाओं की पूर्ती करते हैं अगली चीज है गंदा जल भगवान शिव की पूजा में गंगा जल का बहुत ज्यादा महत्व है दोस्तों कहा जाता है कि भगवान शिव की जटाओं से निकली गंदा के पावन जल को शिवलिंग पर चढ़ाने से व्यक्ति को अनन्द पुन्य की प्राप्ती होती है मान्यता के अनुसार शिवलिंग पर गंगा जल चढ़ाने से साधक को भोग और मोक्ष दोनों की प्राप्ती होती है भगवान शिव की पूजा का यह उपाय और भी ज्यादा शुब फल देने वाला हो जाता है जब आप उत्तरवाहिनी गंगा का जल भगवान शिव को अर्पित करते हैं अगली चीज है दूर्वा वैसे तो दूर्वा का प्रयोग गनेश पूजन में जरूरी माना जाता है लेकिन शिवलिन पर भी दूर्वा चढ़ाना शुब माना जाता है शिवलिन पर दूर्वा चढ़ाने से शिव जी के साथ गनेश जी की धी कृपा मिलती है और सारे कष्ट दूर होते हैं इसे शिवलिंग पर चढ़ाने से जातक की आयू में वृध्धी होती है ऐसा माना जाता है कि भगवान शिव को दूर्वा चढ़ाने से मंगल क्रह को प्रसन्न किया जा सकता है और यदि किसी व्यक्ती की कुंडली में मंगल का दुश्प्रभाव है तो दूर्वा अर्पित करने से इससे मुक्ती मिल सकती है यही नहीं आपके मंगल को मजबूत करने के लिए भी शिवलिंग पर दूर्वा चढ़ाना शुब होता है अगली चीज है भस्न दोस्तों मान्यता है कि जो भी भक्त शिवजी को भस्न चढ़ाता है वह उससे बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं और उसके सभी दुखों को हर लेते हैं माना ये भी जाता है कि भस्न चढ़ाने से व्यक्ती संसार की मोह माया से मन मुक्ट पा लेता है लेकिन इस बात का आप विशेश रूप से ध्यान रखे कि शिवलिंग पर भस्म सिर्फ पुरुश ही चढ़ा सकते हैं, महिलाओं का शिवलिंग पर भस्म चढ़ाना शुभ नहीं माना जाता है अब चलिए दोस्तों जानते हैं उन चीजों के बारे में जो आपको शिवलिंग पर भूल से भी नहीं चढ़ाना चाहिए पहली चीज तुलसी की पतिया दोस्तो, तुलसी की पत्तियों को लक्षमी स्वरूप माना गया है, इसलिए शिवलिंग पर चढ़ावे के रूप में तुलसी की पत्तियों की मना ही है अगली चीज केवडा और चमपा के फूल भगवान भोलेनाथ को कभी भी केवडा और चमपा के फूल अर्पित नहीं करना चाहिए पौरानिक मान्यता है कि एक श्राप के कारण भगवान शिव को इन फूलों को चढ़ाना बर्जित माना गया है अगली चीज हल्दी और कुम-कुम शिवलिंग पर कभी हल्दी कुम-कुम नहीं चढ़ाना चाहिए इसके पौरानिक मान्यता है कि भगवान शिव वैरागी हैं और वैरागी लोग अपने मस्तक पर हमेशा भस्म लगाते हैं अगली चीज है नारियल का पानी दोस्तो, नारियल भगवान शिव को तो अर्पित किया जाता है लेकिन नारियल के पानी से शिवलिंग का अभिशेक करने से भगवान शिव नाराज होते हैं और धनकी भी हानी होती है अगली चीज है शंक शंक से अन्य देवी देवताओं का अभिशेक किया जा सकता है. परंतु शिवलिंग पर कभी भी शंक का अभिशेक नहीं करना चाहिए. कहा जाता है कि पूर्व काल में भगवान शंकर ने शंक चूर नामक राक्षस का बद किया था और उसी राक्ष से उत्पन हुआ था शंक जिसके बाद से ही शंक शिवलिंग पर नहीं चड़ाया जाता है. अगली चीज है काला तिल. दोस्तो शिवलिंग का जला भिशेक करते हुए उसमें कभी भी तिल का प्रयोग न करें. मान्यता है कि काला तिल भगवान बिश्नों के पसीने से उत्पन हुआ था. इसलिए इसे शिवलिंग पर भूल से भी अर्पित नहीं करना चाहिए. तो दोस्तो यह थी आज की वीडियो. आपको हमारी जानकारी कैसी लगी हमें कमेट करके बताएं. माता पारवती और भगवान भोले नाथ जी आप सभी पर सदैव अपनी कृपा बनाए रखें. वीडियो के अंत्तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद.